नमास्कार दोस्तों आज की वुड़ी में इंजर में प्रियोख होने वाले इंलेट मैनिफोल्ड और एग्जोस्ट मैनिफोल्ड के बारे में जानेंगे तो अगर आप चैनल पर ना है याँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर वे लाइक एंगंटी जोरदवा दें ताकि आपको ऐसी इंपोर्टेन वीडियो की जानकारी में सा मिलती रहे तो चलिए सुरू करते हम आज की इंपोर्टेन वीडियो इंलेट मैनिफोल्ड एंड अग्जॉस्ट मैनिफोल्ड पहले हम जानेंगे इंलेट मैनिफोल्ड के बारे में की इंलेट मैनिफोल्ड क्या होता है तथा ये गाड़ियों में योंप्योवियाता है तो Inlet Manifold का काम जहो हवा या फिर मिक्चर को Inlet बालब दोरा हर एक सिंडर में बराबर मातर में पुछाने का काम जहो Inlet Manifold करता है Inlet Manifold को जो हो जाजतर Aluminium Allogica बना होता है हमारे जो Inlet Manifold होता है उसके अंदर का रास्ता समोथ और फाइन रखा जाता है ताकि हवा या फिर मिक्चर को Manifold से गुजरतिस में किसी भी परकार की रुकावट या फिर बादा ना आए इसलिए हमारे जो Inlet Manifold होता है उसके अंदर का रास्ता समोथ और फाइन रखा जाता है हमारे जो Inlet Manifold होता है उसको स्टड़ों ज़ारा सिंडर हेड के साथ जो टाइट कियाता है और हर एक जोड पर गैस्केट का इस्तिमाल कियाता है इसके हर एक जोड पर गैस्केट का इस्तिमाल इसलिए कियाता है ताकि वहाँ से हवा लिक ना हो पाए तो यह होता हमारा inlet manifold अब हम जानेंगे exhaust system के बार में तो यह आपको दिखरा है हमारा सारा exhaust system होता है जो कि हमारे truckों, busों, tractor, carों और motorcycle इन सभी में exhaust system जो प्रयोग में ला जाता है exhaust system का काम जो हो exhaust gas को driver या फिर यातिन से दूर छोड़ने का काम करता है तथा exhaust gas के अवाज को भी कम करने का काम करता है हमारा exhaust system exhaust system के मुख्य बाग होते हैं जो कि exhaust manifold, exhaust pipe, exhaust muffler और tail pipe यह सभी exhaust system के parts होते हैं जिनके बारे में हम एक एकर करके dishes करेंगे तो पहले हम जानेंगे exhaust manifold के बार में कि यह क्या होता है तो exhaust manifold जो हो, inlet manifold की तरह ही होता है फर्क सीपर सिर्फ इतना होता है कि जो मारा inlet manifold होता है, यह aluminum alloy का बना होता है जबकि हमारा exhaust manifold होता है, cast iron का बना होता है तो यह होता हमारा exhaust manifold होता है यह cylinder head यह फिर cylinder block के साथ SO toss की gasket के साथ चोड़ा जाता है तो यह होता हमारा exhaust manifold अब हम जानेंगे exhaust system के अगले भाग exhaust pipe के वारे में की exhaust pipe क्या होती है तो exhaust manifold से निकली हुई गया से exhaust pipe दोरा catalay converter तथा muffler तक पहुझाए जाती है जिसा कि आपको पता है कि engine जब चलता है तो काफी vibrate करता है जबकि muffler जो chassis के साथ बंदर आता है इंजिन की vibration muffler तक ना पहुझे इसलिए इसके बीच में flexible pipe का प्रियो किया आता है तो यह उते मरी exhaust wipe अब हम exhaust system के अगले भाग catalay converter के बारे में जानेंगे catalay converter जो हो तीन प्रदूस्तिक गैसें carbon monoxide, hydrocarbon, nitrogen oxide इनको carbon dioxide और भाप अर्थात पानी और nitrogen में बदलने का काम जो हमारा catalay converter करता है ताकि जो भी प्रदूस्तिक गैसें होती है उनको भाप में बदला जा सके इसलिए हमारे जो exhaust system होता है उसमें हमारे catalay converter का प्रोग की आता है अब हम exhaust system के अखले भाग exhaust muffler के बारे में जानेंगे कि exhaust muffler क्या होता है तो exhaust बालब दोर निकली जली हुई gas जो exhaust pipe से exhaust muffler में आती है exhaust muffler का काम जो exhaust gas के temperature को कम करना होता है और जो भी exhaust gas की अवाज होती है उसको भी कम करने का काम जो हमारा exhaust muffler करता है तो यह होता हमारा exhaust muffler अब हम exhaust system के अगले पार्ट जो कि हमारी tail pipe होती है इसके बारे में जानेंगे तो tail pipe का एक हिसा जो लेंप दोरा muffler से जोड़ा रहता है जैसे कि आपको picture में भी दिख रहा है जबकि दूसरा हिसा जो जैसी के साथ बंदा रहता है यह हम muffler से exhaust gas को लेकर गाड़ी के पीछे चोड़ देने का काम जो हमारे tail pipe करती है तो यह हो तमारा inlet system और exhaust system आयोप आप जो हो inlet manifold और exhaust manifold के बारे में जान गए होंगे तो यह थी मारी आज की important वीडियो अगर आपके वीडियो अच्छे लगियो तो वीडियो को like, comment, share जोर करें चैनल को भी subscribe कर लें ताकि आपको ऐसी important वीडिक चंड़कारे में साथ मिलती रहे तो मिलते हैं जल्दी नए वीडिक साथ तब तक के लिए जाहें जबारत